हे गाइस, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं crpf यानी कि central reserve police force head constable और एएसआई की वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट की गई है, जिसकी admit card अभी डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। अपने admit card को आप किस प्रकार से डाउनलोड करेंगे, इस वीडियो में आपको पूरा प्रोसेस दिखाने वाले हैं। यदि आपने इस भर्ती को अप्लाई किया है तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, अपने admit card को आप कैसे डाउनलोड करेंगे। फिलहाल हमने ऑफिशियल पेज ओपन किया है जहां से अपने admit card को डाउनलोड कर सकते हैं। ये भर्ती जो जारी किया गया था केंद्रीय रिजर्व पुलिस फोर्स यानी कि crpf की तरफ से हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल और एएसआई की वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट की गई थी। अपने admit card को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको इसमें अपने लॉगिन आईडी को लिखना है, इसके बाद यहाँ पे पासवर्ड लिखना है। अब बहुत से कैंडिडेट अपना यूजर आईडी और पासवर्ड भूल चुके होंगे, उनको पता नहीं होगा। तो अपने लॉगिन आईडी और पासवर्ड को कैसे आप दोबारा से प्राप्त करेंगे, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से क्लिक करके अपने पासवर्ड या आप अपने यूजर आईडी को प्राप्त कर सकते हैं। इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, इस वीडियो के नीचे उस वीडियो का हमने लिंक दिया है, जिनका भी ये समस्या है उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं। फिलहाल चलिए जानते हैं कैसे admit card को चेक किया जाएगा। अपने सभी डिटेल्स को यहाँ पे लिखना है, इसके बाद नीचे आपको कैप्चा कोड मिलेगा, आपको इस बॉक्स में लिखना है। यदि आपका कैप्चा कोड शो नहीं होता है तो आप यहाँ पे क्लिक करके दोबारा से कैप्चा कोड को शो करा सकते हैं। अपने सभी डिटेल्स को लिखने के बाद आपको लॉगिन का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस बटन पे क्लिक करना है। लॉगिन के ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप डायरेक्ट अपने डैशबोर्ड पे लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पे आपको एक मैसेज मिलेगा, your application form has been submitted successful. यहाँ आपको क्लोज के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यदि आपकी admit card अपडेट हो चुकी होगी तो आपको डायरेक्ट यहाँ पे admit card download करने का ऑप्शन मिलेगा। admit card की लिंक एक्टिवेट की गई है, अभी admit card प्रॉपर यहाँ पे एक्टिवेट नहीं किया गया है। तो इसके लिए गाइस आप लोग घबराइएगा नहीं कि हमारा admit card नहीं आया है। अगर आप यहाँ पे लॉगिन हो जाते हैं सक्सेसफुल, आपको सबमिट का स्टेटस ऑप्शन मिल जाता है। तो आप ध्यान दीजिए कि आपकी admit card एक्टिवेट की जाएंगी। admit card की जो लिंक है आज से एक्टिवेट अपडेट हुआ है। तो अभी फ़िलहाल ये जो सिस्टम के द्वारा प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है, जब ये वर्क अच्छे से करने लगेगा, हो सकता है एक दो घंटे बाद या कल तक अपडेट कर दे कि सबका admit card जो है वो शो करने लगेगा। तो आप लोग घबराइएगा नहीं, फिलहाल admit card की जो लिंक है वो एक्टिवेट की गई है। सभी का admit card जारी होगा जिनका स्टेटस सबमिटेड सक्सेसफुल का ऑप्शन मिल रहा है। तो इसके लिए गाइस आपको घबराना नहीं है कि आपकी admit card अभी जारी नहीं हुआ है या आपका admit card नहीं आएगा। ये ध्यान दीजिए, जिस लिंक के द्वारा आप लॉगिन करेंगे उसी लिंक के माध्यम से अपने admit card को डाउनलोड करेंगे। अभी आप अगर लॉगिन करेंगे तो डायरेक्ट आप अपने डैशबोर्ड पे आएंगे, जहां पे आपके प्रोफाइल डिटेल्स आवेदन स्लिप ओपन हो जाएगा। इस आवेदन स्लिप को अगर आप प्रिंट करना चाहेंगे तो यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। admit card जैसे ही अपडेट होता है मैं फिर से वीडियो बनाऊंगा कि कैसे अपने admit card को डाउनलोड करेंगे। फिलहाल ये हमने फॉर्म अप्लाई किया है जिनकी admit card अभी तक एक्टिवेट नहीं की गई है। हम यहाँ पे लॉगिन करके चेक किए कि हमारी admit card आई है कि नहीं, तो जैसे ही लॉगिन किए डायरेक्ट हमारे सामने पोस्ट अप्लाइड डिटेल्स दिखा रहा है, अभी admit card दिखा नहीं रहा है। तो गाइस अगर आप भी कंफ्यूजन में है तो कंफ्यूजन मत होइएगा, अभी फिलहाल यही पेज शो हो रहा है। वीडियो में गाइस बस इतना ही। वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। यदि आपके साथ कोई और है तो उनको भी आप ये मैसेज बताइए कि अभी admit card का लिंक एक्टिवेट हुआ है, admit card अभी जारी नहीं की गई है। तो फिलहाल गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।